Good morning dear, welcome to MPS motivators. आज हम MPS Motivators के प्लेटफॉर्म पर चर्चा करेंगे 3D Shapes के बारे में। हम लोग अपने डेली लाइफ में बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखते हैं जिसको कि 2D में नहीं पढ़ा जाता है, 3D में पढ़ा जाता है। D means dimension, length और ब्रेथ के साथ साथ हाइट या डेप्थ, इसको लेकर 3D Shapes में ऐसे टॉपिक को पढ़ते हैं। त्रिविमीय आकार वाले वस्तुएं। आज का हमारा टॉपिक यही है, 3D objects. हमारे डेली लाइफ में देखते हैं जैसे mobile, room, books, copy, ice cream, pipe, pillars, football, ball, ये सभी क्या है, 3D objects के अंतर्गत आते हैं। इसमें Three Dimensional Shapes होते हैं और ये सॉलिड ऑब्जेक्ट्स होते हैं। इस सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में हम विभिन्न प्रकार के आकारों को आज देखेंगे। दो फेसेज आपस में मिलते हैं, एक लाइन सेगमेंट का निर्माण होता है, उसे उसका एज कहते हैं। और जहां पे तीन लाइन सेगमेंट यानी तीन एज आपस में मिलते हैं वह उसका कोना कहलाता है, वर्टिक्स कहलाता है। वर्टिक्स का प्लूरल वर्टिसेज, यानी कि देखेंगे हम कि वैसे ऑब्जेक्ट्स में कितने फेसेज हैं, कितने एज हैं और कितने वर्टिसेज हैं, यानी कितने कॉर्नर्स हैं। स्टार्ट करते हैं हम क्यूबॉइड से। क्यूबॉइड यानी घनाभ। जैसे इस ऑब्जेक्ट को देखिए, एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, इसमें लेंथ और ब्रेथ के अलावा एक डेप्थ भी है जिसको कि हाइट के रूप में भी देख सकते हैं। लेंथ, ब्रेथ और डेप्थ। यहाँ पे लेंथ है, यह ब्रेथ है और यह डेप्थ है, जो कि इसका हाइट दिखा रहा है। यानी एल, बी और एच, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। इसमें तीन डायमेंशन है, तीन बीमाएं हैं। सॉलिड ऑब्जेक्ट्स में इन्हीं प्रकार के आकारों वाली वस्तुओं के बारे में हम लोग देखेंगे। किसको फेस कहते हैं यानी फलक, किसको किनारा कहते हैं एज, और किसको कॉर्नर कहते हैं कोना, और किस ऑब्जेक्ट में कितने फेसेज हैं, कितने एजेस हैं और कितने कॉर्नर्स हैं यानी वर्टिसेज हैं, इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। जैसे यह क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड में सभी फेसेस रेक्टेंगुलर होते हैं। 2D में हमने पढ़ा था रेक्टेंगल, स्क्वायर, उन सभी का यहाँ पे जरूरत है। तो रेक्टेंगल यहाँ देखिए, यह फेस रेक्टेंगल, यह फेस रेक्टेंगल, यह फेस, इसके सभी फेसेस रेक्टेंगुलर होते हैं, आयताकार होते हैं। यह इसका लंबाई है। यहाँ पे दो फेसेस आपस में मिल रहे हैं। दो फेसेस जिस लाइन सेगमेंट पे मिलता है उसको एज कहते हैं, और जहां पे तीन एज आपस में मिल रहा है वह उसका कॉर्नर हो गया यानी वर्टिक्स हो गया। यहाँ पे देखेंगे क्यूबॉइड में एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, यानी छह फेसेज है। फलक की संख्या कितनी है? सिक्स, छह। और यहाँ पे कॉर्नर कितने हैं? One, two, three, four, five, six, seven और एट, यानी आठ कॉर्नर हैं, आठ कोने हैं, आठ वर्टिसेज हैं।
और इसका किनारा देखें तो इस फेस में चार किनारा, इस फेस में चार किनारा और साइड से यानी कि बारह किनारा है। यानी कि हमने देखा घनाभ में कितने किनारा है? बारह। कोने कितने हैं? आठ। और फेसेज यानी फलक कितने हैं? तो छह। यह हो गया हमारा घनाभ। घनाभ के कुछ एग्जाम्पल्स डेली उदाहरण से आप कुछ कमेंट करें। घनाभ के उदाहरण तो जिसके लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई अलग अलग हो, आप लोग कमेंट करें। जैसे बुक्स, रूम, रूम भी हमारा एक प्रकार का घनाभ है जिसमें लेंथ है, ब्रेथ है और हाइट है। इसी प्रकार के कुछ एग्जाम्पल्स आप कमेंट करें। अब देखते हैं घन। यह देखिए एक छोटा सा ऑब्जेक्ट, इसके सभी फेसेस स्क्वायर है। टू डी में पढ़े थे स्क्वायर, स्क्वायर है, वर्ग है। इसमें भी छह फेसेज होते हैं, बारह किनारा यानी एज होते हैं और आठ कॉर्नर्स होते हैं, लेकिन सभी आपस में बराबर है। इसके सभी छह फेसेज आइडेंटिकल हैं। इसके सभी किनारा यानी जो भी लाइन सेगमेंट यहाँ पे बन रहा है सभी का लेंथ सेम है, यानी जितना लेंथ है उतना ही ब्रेथ है और उतना ही हाइट है। यह घन का एग्जाम्पल है। जैसे आइस क्यूब या फिर आप डाइस, लूडो गोटी खेलते हैं उसमें डाइस होता है, डाई छक्का, वो इसका एग्जाम्पल है। शुगर क्यूब्स, चीनी हम लोग खरीदते हैं, चीनी घर में चीनी होता है, उसका छोटा छोटा टुकड़ा, छोटा छोटा जो चीनी का टुकड़ा होता है क्यूब का एग्जाम्पल होता है। इस प्रकार के जो भी छह फेसेज वाले सॉलिड ऑब्जेक्ट्स होंगे जिनके लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों सेम होंगे और जिनके सभी फेसेज आइडेंटिकल होंगे और जिसमें आठ कॉर्नर्स होंगे, वह क्यूब का एग्जाम्पल है, घन का एग्जाम्पल है। यह है क्यूब, घन। हम डेली लाइफ में आइसक्रीम खाते हैं जो कि कोनिकल होते हैं। कोन, जी हाँ, यही। इसका ए सरफेस सर्किल का रूप है। टू डी में हम लोग पढ़ा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, आप देख सकते हैं। सर्किल के बारे में हमने पढ़ा है। यह सर्किल है और यह कर्व्ड सरफेस है, वक्र पृष्ठ है। इसमें मात्र एक कोना होता है, कॉर्नर, और एक एज होता है, जहां पे सर्किल और यह कर्व्ड सरफेस वक्र पृष्ठ मिला है। जहां पे वृत्त और वक्र पृष्ठ मिला है वहां पे एक किनारा है, एज है, और एक कॉर्नर है, एक कोना है। कोन है जिसमें एक फेस सर्किल का और एक फेस कर्व्ड सरफेस है, दो फेसेस, एक किनारा यानी एक एज और एक कॉर्नर यानी एक कोना। यह कोनिकल ऑब्जेक्ट है, कोन का उदाहरण है, जिसको कि हिंदी में शंकु कहते हैं। हमारे डेली लाइफ में ऐसे कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप कमेंट कीजिए। जैसे पेन लिखते हैं या पेंसिल्स यूज करते हैं, उसका जो नीप होता है लास्ट का कोनिकल ऑब्जेक्ट का एग्जाम्पल है। आइसक्रीम खाते हैं, वो भी कोन का एग्जाम्पल है।
सर्कस देखने जाते हैं हम लोग, वहाँ पे जोकर जो टोपी लगाया रहता है, उसका टोपी का आकार याद कीजिए किस तरह का होता है, यह कोनिकल होता है। चलिए अब देखते हैं हम सिलेंडर। यह जो ऑब्जेक्ट है देखिए इसका दोनों सरफेस सर्कुलर है, सर्कुलर फेस, यह दोनों सतह जो है फलक सर्कुलर है, वृत्ताकार है और यह कर्व सरफेस है। हमारे रूम के पिलर्स, बहुत सारे रूम में पिलर्स इसी प्रकार के होते हैं। घर में जो सिलेंडर यूज होता है खाना बनाने के लिए, जिसमें गैस भरा होता है, उसका शेप भी इसी प्रकार है। हमारा पेन का, मार्कर का, सबका शेप इसी प्रकार का होता है। इसमें दो फेस सर्कुलर और एक फेस है कर्व सरफेस, यानी इसमें तीन फेसेस होते हैं, दो किनारा। इसमें एक भी कोना नहीं है, इसमें एक भी कॉर्नर नहीं है। इसमें दो फेसेज है सर्कुलर, एक फेसेज है कर्व सरफेस और दो किनारा है। यानी कुल मिलाकर हम देखें कि सिलेंडर जो है, जो सिलेंडर है बेलन, उसमें तीन फेसेज हैं, दो किनारा है और कॉर्नर जीरो है। अब देखते हैं हम स्फीयर। हाँ, फुटबॉल की तरह जो होता है, हमारा धरती भी स्फेरिकल है। हम लोग ग्लोब का जो पढ़ते हैं ज्योग्राफी में definition, globe is a spherical model of the earth. Sphere, जी हाँ वही स्फीयर, जिसका फेस जो होता है सर्कुलर होता है। यह है गोला, फुटबॉल, बॉल, ये सब क्या है, स्फीयर का एग्जाम्पल है। इसमें एक फेस होते हैं, ना इसमें कोई किनारा है और ना ही इसमें कोई कॉर्नर है। यह है गोला, और इसी को बीचों बीच काट देते हैं तो अर्ध गोला हो जाता है, यानी सेमी स्फीयर और हेमी स्फीयर हो जाता है। ये देखिए इसमें दो फेसेस हो जाते हैं, एक इधर और एक इधर, और एक किनारा हो जाता है जहां से इसको कट किया गया है, तो इधर भी सर्किल और इधर कर्व सरफेस हो गया। दो फेसेस हो गए, एक किनारा हो गया, लेकिन कॉर्नर जीरो है। यह हो गया सेमी स्फीयर, अर्धगोला, हेमी स्फीयर भी कहते हैं। अब देखिए ये तो था बेसिक। अब इसमें एक दो टर्म और आते हैं जो कि आपको आगे क्लास में पढ़ना होता है, उसको भी हम चाह रहे थे चर्चा करना। जब इंट्रोडक्शन हो ही रहा है थ्री डी ऑब्जेक्ट्स का तो उसको क्यों छोड़े, उसको भी देख लेते हैं। जैसे pyramid और prism. Pyramid में क्या होता है, जैसे देखिए pyramid नीचे या तो ट्रायंगुलर सरफेस हो सकता है या फिर स्क्वायर हो सकता है, पेंटागोनल हो सकता है, हेक्सागोनल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो भी इसके लिटरल फेसेस है, साइड वाले जो भी फलक है, वो ट्रायंगल ही होंगे और सभी एक कॉर्नर पे ऊपर में आपस में मिलेंगे। ये सभी pyramid के एग्जाम्पल हैं। Pyramid नीचे का सरफेस या ट्रायंगल हो, स्क्वायर हो, पेंटागोनल हो, हेक्सागोनल हो, हेप्टागोनल हो, कुछ भी हो, लेकिन साइड से केवल ट्रायंगल्स ही होंगे और सभी एक कॉर्नर पे ऊपर मिलेंगे। यह एक टेट्राहेड्रॉन का चतुष्फलक का एक उदाहरण है, जिसको कि ट्रायंगुलर pyramid भी कहते हैं। ट्रायंगुलर pyramid यानी टेट्राहेड्रॉन के नाम से भी जाना जाता है।
चतुष्फलक, चार फलक है, एक दो तीन चार। यदि इसमें नीचे ट्रायंगल के बदले अगर स्क्वायर हो जाए तो साइड में तीन ट्रायंगल ना होके चार ट्रायंगल होंगे। अगर पेंटागोनल हो जाएगा तो पांच ट्रायंगल होंगे, और पांच ट्रायंगल होंगे लेकिन सभी एक ही कॉर्नर पे ऊपर आपस में मिलेंगे। तीन ट्रायंगल वाले और एक नीचे ट्रायंगल यानी चार ट्रायंगल वाले इस ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, जिसको कि टेट्राहेड्रॉन कहते हैं, हिंदी में चतुष्फलक कहते हैं। चार फलक है इसलिए इसका नाम चतुष्फलक हो गया। लेकिन यह पिरामिड का एक एग्जाम्पल है जिसपे बेस ट्रायंगल है। तो वैसा पिरामिड जिसमें बेस ट्रायंगल हो उसे टेट्राहेड्रॉन कहते हैं, चतुष्फलक कहते हैं। यदि नीचे स्क्वायर होता तो साइड में चार ट्रायंगल होते जो सभी एक कॉर्नर पे ऊपर मिलते। जैसे हम आपको दिखाते हैं, है स्क्वायर, बेस में है स्क्वायर, साइड से ट्रायंगल ही है जो कि सभी ऊपर एक कॉर्नर पे मिले हैं। ये स्क्वायर पिरामिड का एग्जांपल है। इसमें नीचे एक पेंटागन है, बेस में पेंटागन है और साइड से ट्रायंगल है सब, जो कि एक कॉर्नर पे मिले हैं। हम यहाँ देख रहे हैं कि नीचे जितना भी एजेस हैं, यानी कि नीचे अगर पेंटागोनल है, पांच एज है तो साइड में पांच ट्रायंगल है। नीचे यदि स्क्वायर यानी चार एज है तो साइड में चार ट्रायंगल है। तो number of faces, number of edges, number of corners ज्ञात करना हो तो हमें यह ध्यान देना है कि नीचे कितने फेसेस हैं। नीचे एक फेसेस है और उनका साइड क्या है, उनका एज क्या है। तो उनका एज अगर पेंटागोनल है तो नीचे पांच एज हो गए, साइड में पांच ट्रायंगल है तो यानी साइड से पांच एज इधर से भी हो गए, यानी पांच पांच दस एज हो गए। कॉर्नर कितने हो जाएंगे, तो पेंटागोनल है इसलिए नीचे पांच कॉर्नर और ऊपर में एक कॉर्नर यानी छह कॉर्नर हो जाएंगे। उसी तरह अगर स्क्वायर पिरामिड है तो नीचे में स्क्वायर है यानी कि चार एज हो जाएंगे, और चूंकि स्क्वायर है तो लेटरल सरफेस में चार ट्रायंगल हो जाएंगे, तो चार एज ए हो गए, यानी चार और चार आठ एज हो जाएंगे। और कॉर्नर कितने हो जाएंगे, तो चूंकि नीचे स्क्वायर है तो चार कॉर्नर नीचे और ऊपर में एक यानी पांच कॉर्नर हो जाएंगे। इसको हम इस प्रकार देख सकते हैं टेबल के माध्यम से। टेबल में आपको सब कुछ दिखाया गया है। आपको पांच सेकंड का समय दे रहे हैं, आप लोग कमेंट कीजिए या वीडियो को पॉज करके आप खुद से इसको टेबल को पहले फिल कीजिए और फिर यहाँ पे देखिए कि आपने सही बनाया है या आपसे कुछ गलती हो गई है, फिर इसको देखिए। चलिए एक चीज और, प्रिज्म का हम एग्जाम्पल देखते हैं, उसके बाद प्रिज्म का भरा जाएगा। यह देखिए, जैसे पिरामिड में नीचे बेस ट्रायंगल है, ऊपर सब ये कॉर्नर पर मिल रहे थे, लेकिन प्रिज्म में नीचे अगर बेस ट्रायंगल है तो ऊपर भी ट्रायंगल ही होंगे, और साइड में उसमें ट्रायंगल थे तो इसमें साइड में रेक्टेंगल होंगे।
बहुत लोग pyramid और प्रिज्म में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो हम उन्हें बताना चाहेंगे pyramid में सभी एक कॉर्नर पे ऊपर मिलते हैं और लेटरल सरफेस जो भी थे सब ट्रायंगल थे, लेकिन प्रिज्म में नीचे अगर ट्रायंगल है ऊपर भी ट्रायंगल है, यानी सामने ट्रायंगल है तो इधर भी ट्रायंगल, और साइड में जो लेटरल सरफेस होंगे वो रेक्टेंगल होंगे। Pyramid और प्रिज्म में कंफ्यूज नहीं होना है। Pyramid में क्या था कि सभी एक कॉर्नर पे ऊपर मिल रहे थे और साइड में ट्रायंगल थे, लेकिन प्रिज्म में क्या है कि अपोजिट सेम रहेंगे और साइड का जो भी रहेगा, अगर इधर स्क्वायर है तो इधर भी स्क्वायर होगा और साइड में रेक्टेंगल, अगर इधर पेंटागोनल तो इधर भी पेंटागोनल, लेकिन साइड में रेक्टेंगल। उसमें क्या था कि बेस में ट्रायंगल है और साइड में सब ट्रायंगल है, बेस में स्क्वायर है, साइड में सब ट्रायंगल है, बेस में पेंटागोनल है, साइड में यानी लेटरल सरफेस ट्रायंगल है, और सभी एक कॉर्नर पर मिल रहे थे। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, नीचे ट्रायंगल तो ऊपर भी ट्रायंगल है देखिए, और साइड में रेक्टेंगल। नीचे अगर स्क्वायर है तो ऊपर भी स्क्वायर, साइड में रेक्टेंगल ही होंगे। इसका अगर हमको देखना हो कि कितने कॉर्नर है, कितने एजेस हैं, कितने फेसेस हैं, तो कैसे देखेंगे? तो देखिए अगर ट्रायंगल है तो ऊपर भी ट्रायंगल, तो दो फेसेस ये हो गए, और चूंकि ट्रायंगल है तो तीन साइड है तो तीन ही रेक्टेंगल होंगे, तो कितने हो जाएंगे, एक दो और तीन, तो ये पांच, पांच फेसेस हो गए। अब कॉर्नर की बात तो तीन नीचे है तो तीन ऊपर, चूंकि ट्रायंगल है, यही स्क्वायर रहता तो चार नीचे चार ऊपर तो आठ हो जाता, यहाँ ट्रायंगल है इसलिए तीन नीचे तो तीन ऊपर। वही पेंटागन होता तो पांच नीचे तो पांच ऊपर, यानी कि दस कॉर्नर हो जाते। यहाँ पे ट्रायंगुलर प्रिज्म है इसलिए तीन नीचे तीन ऊपर तो तीन तीन छह, छह कॉर्नर्स हो गए। और एजेस की बात करें तो जैसे यहाँ ट्रायंगल है तो तीन नीचे है तीन ऊपर और तीन साइड में भी होंगे, जो लेटरल फेसेस सभी रेक्टेंगुलर है। वही अगर चार वाला रहता, जैसे स्क्वायर रहता, स्क्वायर प्रिज्म होता तो नीचे चार ऊपर चार और साइड से भी चार, यानी चार चार चार, यानी कि बारह हो जाता, ट्वेल्व, ट्वेल्व हो जाता। ट्रायंगल है तो तीन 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 यानी नौ होंगे, और एजेस कितने होंगे नौ, और कॉर्नर कितने होंगे छह, चूंकि ट्रायंगल है तीन इधर तीन इधर, और फेसेस कितने होंगे तो पांच, एक दो और तीन साइड में। उस तरह स्क्वायर रहता तो एक नीचे एक ऊपर और साइड से चार होते, चूंकि स्क्वायर में चार साइड्स होते हैं, यानी छह फेसेस हो जाते हैं उसमें। चलिए इस टेबल के माध्यम से आप वीडियो को पॉज कीजिए और इस टेबल को पहले खुद भरिए, खुद फिल कीजिए, उसके बाद आप इसको देखें कि हमसे कहीं कुछ गलती तो नहीं हो गई, फिर उसके बाद इस टेबल को देखिए और टेबल के माध्यम से अपना करेक्शन कीजिए। और यदि आप सही बनाए तो बहुत बढ़िया, आपको वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है और आपको वीडियो समझ में भी आ रहा है, हमें यही फील होगा और हम अपने आप को गौरवान्वित महसूस करेंगे कि हमने जो चाहा हमने कर दिखाया, और आपको वीडियो समझाने में और थ्री डी ऑब्जेक्ट्स जो भी है इसको समझाने में हम सफल हो पाए।
इसी तरह के हम ऑब्जेक्ट्स दिखाकर आपको समझाने का प्रयास किए हैं। हम कोशिश करेंगे कि ऐसे ही और सारे वीडियो आपके पास लाते रहे, प्रैक्टिकली आपको नॉलेज देते रहे, आपको मैथ्स जो डिफिकल्ट लगता है डिफिकल्ट ना लगे और मैथ्स इजी वे में आप सभी को समझ में आए। बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको सभी चीज जो थ्री डी ऑब्जेक्ट्स के अंतर्गत आते हैं उसमें कितने फेसेस होते हैं, कितने कॉर्नर्स होते हैं, कितने एजेस होते हैं, ये सभी भली भांति समझ में आ गया होगा और इसका एक्सरसाइज आप बना लेंगे। फिर भी यदि कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करें और इस नंबर पे व्हाट्सअप करें। हम कोशिश करेंगे कि आपको इस चैप्टर में कोई भी दिक्कत ना हो। आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you.